बीजेपी सांसद और डब्ल्यू एफ आई के निवर्तमान अध्यक्ष Brij Bhushan Sharan Singh को भारतीय जनता पार्टी ने एक हिदायत दे दी। ये हिदायत कुछ ऐसी थी कि वो ज्यादा बयानबाजी ना करें। भारतीय जनता पार्टी ने बृजभूषण को किसी भी तरह की बयानबाजी करने से बचने को कहा है। पार्टी ने सांसद को सख्त मना किया कि वो किसी भी मुद्दे पर कोई आक्रामक बयान न दे, ताकि विपक्षी दल उस पर पार्टी को घेर ना पाए। पार्टी आलाकमान ने बृजभूषण सिंह से साफ कहा है कि वो मीडिया में और सार्वजनिक मंच पर किसी भी तरह की बयानबाजी से बचें। तो क्या बीजेपी जल्दी ही बृजभूषण को निपटा देगी, या फिर ये भी कह सकते हैं कि क्या बीजेपी बृजभूषण के मामले में जिस तरीके से अभी फिलहाल बोलने से बच रही है, क्या ये हो सकता है कि बृजभूषण हालिया दिनों में जो बयान दे रहे हैं वो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहा है? जाहिर है दबाव तो बन ही रहा है, भले पार्टी इस पर कुछ भी ज्यादा ना बोल रही हो। खैर, ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी। बृजभूषण की रैली को भी पार्टी की तरफ से ही रद्द करने को कहा गया था। जाहिर है हरियाणा में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में पार्टी किसी भी तरीके का कोई नुकसान नहीं चाहती। विपक्षी दल लगातार सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। जाहिर है बृजभूषण इन दिनों जो भी बोल रहे हैं उसका फायदा विपक्ष को और नुकसान बीजेपी को हो रहा है। तभी विपक्ष लगातार बीजेपी पर सवाल खड़े कर रहा है और निशाना साध रहा है। बीजेपी ने साफ कह दिया कि बृजभूषण सार्वजनिक मंच पर कुछ भी ना बोलें, खासतौर से इस मामले को लेकर। हालिया दिनों में बाराबंकी में दिया गया बृजभूषण का बयान चर्चा में रहा, जिसमें उन्होंने कहा कि कोर्ट अगर मुझे फांसी देगा तो मैं फांसी पर चढ़ जाऊंगा। इसी बयान में उन्होंने ये भी कहा, कहां छुआ, कब छुआ। और इस तरीके के बयान ने एक बार फिर से बृजभूषण पर सवाल खड़े किए कि आखिरकार बोलते बोलते सार्वजनिक मंच पर बृजभूषण क्या बोल रहे हैं। इसी तरीके के बयान बीजेपी के लिए परेशानी बन गए।
जब मेरे ऊपर आरोप लगाया गया तो मैंने कहा, कब हुआ, कहां हुआ, किसके साथ हुआ। और मैंने एक बात ये भी कहा था, अगर एक भी आरोप मेरे ऊपर साबित हो जाएगा तो बृजभूषण सिंह स्वयं फांसी पर लटक जाएंगे, किसी को कहना नहीं चाहिए।
महिला पहलवानों के कथित यौन उत्पीड़न के आरोपों का सामना कर रहे हैं Brij Bhushan Sharan Singh, जो कि बीजेपी के सांसद भी हैं। उन्होंने एक सार्वजनिक मंच पर लोगों को संबोधित करते हुए विवादित बयान भी दिया, जिसमें उन्होंने महिला पहलवानों के विरोध प्रदर्शन पर रामायण का संदर्भ देते हुए कहा, विनेश फोगाट उनके लिए मंथरा बनकर आई हैं। पांच जून को अयोध्या में आयोजित जन चेतना महारैली को भी कैंसिल कर दिया गया। भीड़ जुटाते हुए बृजभूषण ने कई तरीके के बयान दिए थे। उन्होंने महिला पहलवान विनेश फोगाट को कहा कि वो वही काम कर रही हैं जो त्रेता युग में मंथरा ने किया था।
कैसरगंज से भाजपा सांसद बृजभूषण ने कहा था कि इससे पहले जंतर मंतर पर हजारों पहलवान धरना दे रहे थे और अब केवल तीन जोड़े पति पत्नी बचे हैं, सातवां कोई नहीं है। जिस दिन परिणाम आएगा हम मंथरा को भी धन्यवाद देंगे। सांसद ने अपने खिलाफ इस प्रकरण की तुलना अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के मामले से भी की। उन्होंने जनसभा में यह भी कहा था कि आप सौभाग्यशाली हैं कि एक ऐसा मामला आया है जिसमें फंसकर कभी डोनाल्ड ट्रंप को भी परेशान होना पड़ा था। मैं कह रहा हूं ये षड्यंत्र आज का नहीं है, ये बहुत दिनों का है, लेकिन इसके माध्यम से कुछ अच्छा होना है। बृजभूषण ने यह भी कहा था कि यह आरोप नहीं छुआछूत का मामला है, गुड टच बैड टच का मामला है। मुझ पर झूठे आरोप लगाए गए हैं, लेकिन यह आरोप मुझ पर नहीं आया है, बल्कि भगवान ने मुझे इस आरोप से लड़ने के लिए एक माध्यम बनाया है। इससे पहले इक्कीस मई को बृजभूषण ने कहा था कि वो नार्को टेस्ट कराने के लिए तैयार हैं, बशर्ते विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया की भी जांच की जाए। वहीं दूसरी ओर खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि हर कोई चाहता है कि भारतीय कुश्ती महासंघ के निवर्तमान अध्यक्ष brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ धरने पर बैठे पहलवानों को इंसाफ मिले, लेकिन ये कानूनी प्रक्रिया है जो जांच के बाद ही संभव है।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले, एक Amar Ujala कर चले।